सो ऑल राइट then आज हम बात करेंगे bipolar disorder के बारे में। तो बेसिकली bipolar disorder क्या होता है, ये एक क्रॉनिक मेंटल डिसऑर्डर है। ये लंबे टाइम तक चलने वाली बीमारी है, अगर हम इसे सही टाइम पे ट्रीट ना करें तो। बेसिकली पेशेंट आते हैं और कहते हैं कि डॉक्टर साहब कि मुझे कभी लगता है कि बहुत ज़्यादा खुशी हो रही है और कभी ज़्यादा दुख हो रहा है, तो वो हम उसे bipolar disorder नहीं कहेंगे। bipolar disorder एक फ़ेज़ में चलता है बेसिकली। जैसे कि आपको मेनिया के एपिसोड आ रहे हैं, डिप्रेशन का फ़ेज़ है और एक नॉर्मलसी का फ़ेज़ है। तो ये तीन फ़ेज़ आपके bipolar disorder में होते हैं। बस हमें इसे पहचानना आना चाहिए। जैसे कि फॉर एग्ज़ाम्पल जो मैनिया मैनिक एपिसोड होते हैं उसमें होता क्या है कि पर्सन बहुत ओवर ओवर करने लग जाता है। लाइक ओवर एक्साइटमेंट हो जाती बिना वजह, ओवर हैप्पीनेस, ओवर टॉकेटिवनेस या नींद कम लगना। और नींद थोड़ा दो घंटे की नींद भी ऐसी लगती है कि वो पूरे एनर्जेटिक फील रहता है पूरे दिन। और बिना वजह कोई भी डिसीजन लेना जो उसको बाद में पछतावा हो। तो मैनियक में बहुत ज़्यादा ओवर फॉर आप इतना ध्यान में रखिए कि बहुत ज़्यादा ओवर चीज़ें करने लग जाता है। तो बेसिकली अगर ये एक दो दिन होती है तो हम नॉर्मल में कंक्लूड करते हैं, बट इसको हम ध्यान में रखते हैं कि अगर ये सात दिन से ज़्यादा हो रही है तो ये मेडिकल क्राइटेरिया के लिए मैनिक एपिसोड में हम इसे कंफर्म करते हैं। तो बात की जाए डिप्रेशन की, तो डिप्रेशन में जैसे कि ये होता है कि मन उदास रहना, किसी से बात नहीं करना, लो फील करना, कुछ काम में मन नहीं लगना, भूख ना लगना, बेवजह टायर्डनेस लगना, इरिटेबिलिटी वगैरह, तो ये सब डिप्रेशन में है। और bipolar disorder में ये फेज़ एक फेजिक में रहता है कि इन बीच में अगर आपको एक नॉर्मल सी का फेज़ भी दिखता है तो वो नॉर्मल सी का फेज़ भी आपको लंबे टाइम तक आ सकता है। तो अगर पेशेंट जाता है साइकेट्रिस्ट के पास तो उसे ये डॉक्टर को भी ध्यान में रखना होता है कि वो डिप्रेशन और bipolar disorder को एक ना समझ ले, क्योंकि फेज़ किस फेज़ में आ रहा है वो ध्यान में रख के हमें क्राइटेरिया बनाना पड़ता है। तो बेसिकली पेशेंट जितना ज़्यादा अर्लियर आए, जितना ज़्यादा उसको ये चीज़ें फेज़ में अगर जितना ज़्यादा जल्दी वो पेशेंट साइकेट्रिस्ट के पास ज़्यादा है उतना जल्दी उसकी ट्रीटमेंट अच्छी हो सकती है। तो मैनिक एपिसोड के लिए मेडिकली मूड स्टेबलाइज़र दिए जाते हैं, जैसे कि लिथियम है, और थोड़ी बहुत आप बिहेवियर थेरेपी या पेशेंट को थोड़ा कॉग्निटिव बिहेवियर थेरेपी रखते हैं उसमें। उसके अलावा डिप्रेशन की हो तो एंटी डिप्रेसेंट वगैरह और कॉग्निटिव बिहेवियर थेरेपी आप लोगों से बातचीत करवाते हैं, उनको उनको सपोर्ट देते हैं, तो ये सब रहता है। बट ये रहता है कि इसकी जो ट्रीटमेंट रहती है वो बहुत लंबे टाइम तक रहती है। डिपेंड ये भी करता है कि उसका एपिसोड कितना है। अगर फाइव से ज़्यादा एपिसोड है तो सिक्स आना जल्दी आ सकता है। तो ये एपिसोड पे भी डिपेंड रखता है कि हम जितना जल्दी हो उतना ज़्यादा हम पहले साइकेट्रिस्ट को दिखा दें तो हम इसे जल्दी ट्रीट कर सकें। तो ये क्रॉनिक डिजीज़ है तो जितना जल्दी ज़्यादा हो आप पे साइकेट्रिस्ट को दिखाएँ और अगर आपको लगता है कि इसमें से सिम्टम्स अगर आ रहे हैं तो आप विज़िट करिए और दिखा के आप ट्रीटमेंट स्टार्ट कीजिए। हमारा ये वीडियो बनाने का यही मकसद था कि आप अवेयर रहें इस बारे में और अगर आपके आसपास में ऐसा कोई सिम्टम्स लग रहे हैं पेशेंट को तो आप जल्द से जल्द विज़िट करवाएँ। ऐस यही चीज़ थी समझाने की। अगर आपको वीडियो अच्छा लगा है तो लाइक कीजिए, सब्सक्राइब कीजिए। धन्यवाद।